खबर रोहतास जिले के बिक्रम गंड से है जहां शनिवार को स्थानिय शेहर की आरा रोड स्थेट बाल विकास परियोजना कार्याले में पोशन पक्वाड़ा के तहत कुविज प्रतियोगिता का आयोजन किया गया इस सम्बंध में जानकारी देते हुए बाल विकास परियोजना पदा धिकारी कुमारी कमला सिनहा ने बताया कि हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी 21 मार्च से 4 अप्रेल तक पोशन माह के रूप में मनाया जा रहा है इस माह में 21 मार्च से 4 अप्रेल तक पूरे देश में राश्ट्रे मिशन के तहत पोशन पक्वाडा मनाया जा रहा है पोशन पक्वाडा के तहत लाभार्थियों को पोशन के प्रतिजागरू करने के लिए कार्यालय में कोहिज प्रतियोगिता का आयूजन किया गया इस खुईज प्रतियोगिता मेला भर्तियों के रूप में किशोरी, गर्भवती वधात्री महिलाओ ने भाग लिया जिसे टीम A और टीम B के रूप में बाटा गया सभी टीमों के लिए कुल पोशंड से संबंधित दस्सवाल निर्धारत किये गए थे किशोरी के टीम A में कुमारी निशू, बुचुन कुमारी एवं रोशनी परवीन और टीम B में बबिता कुमारी, मेरी कुमारी, मुस्कान कुमारी एवं मोनी कुमारी ने भाग लिया जिसमें दोनों टीमों से पोशंड से संबंधित बाल विकास पर योजना पदादिकारी जहां के द्वारा कुल दस सवाल पूछा गया, जिसमें सवालों का जवाब देते हुए टीम B की मुस्कान कुमारी ने कुल 20 अंक प्राप्त कर विजी घोशित हुई, निर्नाया के रूप में के इंडिया के प्रखंट प्रबंध कुश कुमार उपस्तित थे, गर्भवती के टीम A में प्रमिला देवी, गुडिया देवी, नीतु कुमारी, रीना देवी, उम्राबती देवी और टीम B में निकी कुमारी, चान्नी कुमारी, संगीता कुमारी, सिंकु कुमारी, महरुन निशा ने भाग लिया, जिसमें सवालों का जवाब देते हुए टीम A की नीतु कुमारी ने भी संक प्राप्त कर विजे घोशित हुई धात्री के टीम A में नगमा खातून, लाली देवी, मीरा कुमारी और टीम B में शारदा देवी, तारा कुमारी, तेत्री कुमारी ने भाग लिया जिसमें टीम B की तारा कुमारी ने 25 अंक प्राप्त कर विजे घोशित ह सभी विजेताओं को बाल विकास पर योजना पदादिकारी कुमारी कमला सिनह के द्वारा पुरस्कृत भी किया गया। धात्री महिला के खान पान, अत्रिक्त भुजन, बच्चे के जन्ग के 24 घंटे के अंदर लगने वाला बीसी जी का टीका, बच्चों के आहार में विविद्ता, चावल, दाल, सबजी, तेल, इत्यादी के संबंध में जानकारी दिया गया। सेविक देवी, गीता देवी एक, गीता देवी दो, संगीता सिंग, जोती कुमारी, नीलो फर, आशा कुमारी, मान्ती देवी, शकुंतला देवी, लालती देवी, लिलावती देवी, सुधा देवी, मनी देवी, कुसुम देवी, अलावे अन्ये सेविकाय मौजूद थी. हम लोग जाके को सक्षेत्र में किये, तो हम लोग यही थोरा सा जानने का के लिए एक छुट थे कि हम लोग जो कारिकरम आगनवारी के माधिन से करा रहे हैं, वो कितना हद तक मतलब सपल हो रहा है, तो इसके लिए पकवारा से संबंधित हम लोगो सवाल तरयाद किये थे, औ और गर्वती महिला को, धातरी माता को, और 10-18 साल की की सूरी को भुलवा करके एक प्रशनोत्री पठ्टियोक्ता करवा है, जिसमें सारा कोशन से रिलेटेड सवाल था, और यह बहुत खुसी की बात है कि हमारे हां के तीनों लाभुक बहुत अच्छे से पाटिसिपेट की और उनों ने अच्छी जानकारी उनको देख कर लगा कि वो हमारे कारिकरम में से उनको अच्छा संबंध में आ रहा है, और उनों ने बहुत अच्छा जवाब किया, तो इसी प्रशन के संबंध में जैसे गर्वती को दिया गया, कि उनको तब टितनेस का सूरी महिलाओं को लेना चाहिए, कब-कब वजल लेना चाहिए, उनको अतिरिक ताहार लेना चाहिए कि नहीं, करसब की तैयारी के लिए उनको क्या क्या स्वच्छिता पे जान, पांच स्वच्छिता जो होता है, वो क्या क्या होता है, उनको अतिरिक ताहार में किस खात्यपदार की मात्रा जादा प्रोड़ देन São हम रधान के लिए कि अपने त्रलिकितन ala क crippli क्ली आइरन की कुले आफेटर吧 काल में अवेतर लेनी आई dus और उसे बच्चे के भोजन में विवीदता होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए मा को कब तक अपने बच्चा को उप्रियाहार के साथ असन पान कराना है यह सब से संभनी सबाल में सब कुछा लिया है